दोस्तों चाहें कुछ भी हो जाए, खास कर्बत चौत पर चौत माता को ये तीन चीजें कभी मत चड़ाना, होता है घोर अनर्त, ऐसी पूजा कोई भी सुहागिन महिला ना करे, चौत का बरत खंडित हो जाता है, आपके पती का जीबन संकट में पढ़ सकता है, चौत माता को ये तीन चीजें भूल कर भी मत चड़ाना, साथ ही जानिए, पूजा का शुब महूरत, दोस्तों क्योंकि ये बिरत मा गोरी से सम्मदित है, इसलिए सचे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें, जै माता पारबती, मा पारबती के लिए एक लाइक तो बनता है, और हमारे चैन पर महिलाएं करबा चौथ पर कई ऐसी गलतियां कर देती हैं, जिसकी बजह से पती पतनी को जिंदगी भर मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, माना जाता है कि करबा चौथ का ब्रत कोई मामुली ब्रत नहीं होता, करबा चौथ में एक गलती भी ब्रतिधारी को भारी प भंग हो जाता है दोस्तो कर्बा चौध का तेवहार कार्टिक मास की शुकुल पक्ष की चतुर्ति को मनाया जाता है कर्बा चौध का ब्रत इस साल 2021 में रभिबार के दिन यानि 24 अक्टूबर को मनाया जाएगा आपको बता दें स्वागिन महिलाओ को कर्बा चौध का अपितू बिदेशों में रहने बाली महिलाएं भी कर्बा चौत का ब्रत बाखोबी निभाती हैं। कर्बा चौत की पूजा का शुब महुरत है शाम पांच बचकर 43 मिनट से लेकर शाम 6 बचकर 69 मिनट तक दोस्तो महुरत के अनुसार पूजा पाट करने का फल कई हजार गुना प्राप होता है। जिससे की पाप ना लगे खास कर्बा चौत पर ऐसी पूजा किसी भी सोहागिन महिला को नहीं करना चाहिए तो आए ये ये भी जान लेते हैं। दोस्तो कर्बा चौत का ब्रत किसे नहीं रखना चाहिए आए जानते हैं। सबसे पहली बात कर्बा चौत का ब्रत सोहागिन महिला या जिनका रिष्टा तैह हो गया है। तो बही इस्तरियां ये ब्रत रख सकती हैं। अगर जो महिला अपने पती से लड़ती जगलती है तथा नफरत करती है तो उसे ये ब्रत नहीं रखना चाहिए क्योंकि ये तिवहार प्यार का है नफरत का नहीं। इसलिए पती पतनी में प्यार होना बहुत जरूरी है। कर्बा चोट के ब्रत में इस बात का ख्याल होना चाहिए कि इस तरियां काले और सफेद रंग के कपड़े कतई ना पहने। सफेद रंग बिदबा होने का रूप माना गया है और काला रंग शनी का प्रतीक है। इसल अगर बीमार है तो उसकी जगए पती ये ब्रत रख सकता है और बहीं किसी महिला को अगर मासिक धरम आ जाए तो वो महिला पूजा पार्ट में तो शामिल हो सकती है लेकिन ईश्वर की प्रतिमा को छू नहीं सकती वो घर में किसी और से पूजा पार्ट करबा सकती है आप चा पालन बैसे ही करें जैसे आप करते चले आ रहे हैं परन्तु इश्वर की प्रतिमा को इस पर्श ना करें मासिक धरम में ब्रत रखने की कतई मना ही नहीं है या आप मासिक धरम को रोकने के लिए मेडिसिन भी खा सकते हैं जिससे आपको इस समस्या से छुटकारा मिल सकता है द इसे स्वयम आप ही खरीदें या अपने पती से ले लें। दूसरी महिला का मंगल सुत्र इस्तमाल ना करें। इससे पती पर संकट आ सकते हैं। दोस्तों कर्बा चौत पर मांग में भरपूर मातरा में सिंदूर लगाना चाहिए और मंगल सुत्र हर हाल में गले में होना चाहिए। दोस्तों कर्बा चौत पर लाल और पीले रंग के कपड़े पहनना सर्विशेष्ट माना गया है। इससे चौत माता बहुत प्रसन होती है और देती है बर्दान बही आप हरा पीला गुलाबी लाल महरूम या भगबा रंग भी पहन सकते हैं भगबा रंग बहुत ही शुब और मंगलकारी माना गया है दोस्तो बही अगर आपके पास शादी का पुराना जोड़ा रखा है तो बहुत ही शुब माना गया है आप इसे भी पहन सकते हैं या मार्केट से नया जोड़ा ला सकते हैं दोस्तों चौत माता को क्या ना चड़ाएं जब आप करबा चौत की पूजा का सामान खरीदे तो याद रहे सीखे या तीलियां तूटी हुई नहीं होना चाहिए जो कि हम दिखा रहे हैं इन सीखों की संख्या करबा माता को चड़ाने से ब्रत तूट जाता है क्योंकि चटका हुआ करबा खंडित माना गया है माता को जब आप श्रिंगार का सामान चड़ाएं तो नया ही चड़ाएं ध्यान से देखें चूडियां तूटी हुई नहीं होना चाहिए आप भी तूटी तथा चटकी चाहिए आप चाहे तो पुरानी करबा चौत की चंली इस्तमाल कर सकते है या आप बाजार से भी ला सकते हैं दोस्टो माता को जब आप भोग लगाएं तो फलों में पाँच रंके फल होना चाहिए और मिठाईयां भी पाँच रंकी होना चाहिए बड़ा ही शुब माना गया है फलों में खास कर माता को नाश पाती ना चड़ाएं शुब नहीं माना जाता आप अपने मन के अनुसार भी फल और मिठाईयां रख सकते हैं करबा चौत में इस्तमाल होने बाले चाबल बाजार से खरी दें चाबल तूटे हुए नहीं होना चाहिए चाबल साप और सफेध होना चाहिए माता को जब आप नारेल अर्पित करें तो जटा बाला यानी पानी बाला नारेल होना चाहिए माता को लाल चुन्नी चड़ाना सर्विशेष्ट उत्तम माना गया है कर्बा चौत की पूजा के आसपास जाडू पोचा नहीं होना चाहिए और बहां से जूते चपल भी दूर हटा दें पाप लगता है ब्रत तूट जाता है चौत माता भी ऐसी पूजा में शामिल नहीं होती कर्बा चौत की पूजा में चौत माता की चौकी लाल कपड़े से लगाना चाहिए इस बात का ध्यान रहे चौत पूजा के लिए जब आप कर्बा चौत का फोटो लगाएं तो फटा हुआ नहीं होना चाहिए फटा गला फोटो खंडित माना गया है फोटो संपूर्ण होना फोटो पर फूलो की माला अबश्य चड़ाना चाहिए करबा चौत की पूजा में कथा अबश्य सुननी चाहिए या पढ़ना चाहिए कथा जब आप सुने तो आपकी मुठ्थी में थोड़े चाबल होना चाहिए दोज तो कथा आप बीडियो दोरा भी सुन सकते हैं जो की हम डिस्क्रिप्सिन बॉक्ष में कथा का लिंक दे देंगे आप बहां से सुन सकते हैं करबा चौत की पूजा में पूरे मैकप आदी शिरिंगार आदी के साथ चौत माता की पूजा करनी चाहिए और अंति में चांद की पूजा करनी चाहिए इस बात का ध्यान रहे अगर आपका करबा चौत का ब्रत है तो मन में खाने के प्रती लालसा ना रखें अर्थात जब तक पूजा संपन न हो जाए तब तक भोजन को देखकर अपना मन आप अवित्र ना करें और जब पूजा संपूर्ण हो जाए तब खाने की थाली, साज ये ननन्त को दी जाती है साथ में थाली में दक्षिना भी डालें और आश्री बात लेना ना भूलें अंति में पती के साथ भोजन ग्रण अबश्य करें ब्रत्य संपूर्ण और सफल हो जाता है दोस्तों अगर जानकारी पसंद आए तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें जै माता रानी, जै चोथ माता